Assalamalikum everyone, WELCOME to Zaika Mazedaar. मैं हूं NAZIA और आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलें शेयर करती हूँ मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार सी chicken tikka kabab की रेसिपी। बहुत आसान ये रेसिपी बनती है, लेकिन बहुत ही मज़ेदार और बहुत चटपटे ये कबाब बन के तैयार होते हैं। तो आप इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा वीडियो को, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो सबसे पहले करेंगे चिकन को मैरिनेट। तो यहाँ पे मैंने बोनलेस चिकन लिया है 500 ग्राम के करीब, और इसको बाइट साइज से थोड़ा सा बड़ा पीसेस मैंने इसको कट किया है। तो सबसे पहले इसके अंदर हम डालेंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने थ्री फोर टीस्पून नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हैं। और साथ में इसमें हम डाल देंगे नींबू। यहाँ पे मैंने दो टीस्पून नींबू का रस लिया है और इन दोनों चीज़ों को हम चिकन में अच्छे से मैरिनेट कर देंगे। ये फर्स्ट मैरिनेशन है और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम थर्टी मिनट्स के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। तो चलिए अब सेकंड मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है five tablespoon hung curd, five tablespoon दही लिया था और उसको जो है मैंने एक छन्नी में करके रख दिया था पंद्रह बीस मिनट के लिए। उसका सारा पानी निकल गया है और एक गाढ़ा सा दही बचा है। अब डालते हैं इसमें सूखे मसाले। तो हल्दी डाल दी मैंने वन फोर टी स्पून और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है मैंने चार टीस्पून भर के। इससे बहुत खूबसूरत कलर आएगा टिक्के के ऊपर। अब इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला थ्री फोर टी स्पून के करीब और कसूरी मेथी मैंने डाल दी है इसमें वन टीस्पून। अब हाफ टी स्पून इसमें नमक डाल दिया है और साथ में चुटकी भर मैंने इसमें डाल दिया है रेड फूड कलर। ये ऑप्शनल है मगर टिक्के पे खूबसूरत सा कलर इससे आ जाएगा। और साथ में हम डाल देंगे ढाई से तीन टेबल स्पून के करीब तेल इसके अंदर। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखें कितना गाढ़ा सा और थिक सा हमारा मैरिनेशन बनके तैयार हुआ है, कितना खूबसूरत इसका कलर है। इसके अंदर डाल देंगे चिकन जो हमने नमक और नींबू के साथ मैरिनेट किया था, सारे नींबू के साथ इसमें डाल दीजिएगा। इससे टिक्का बहुत चटपटा सा बनेगा। अच्छा, इसमें लहसुन अदरक भी जाएगा। तो ये मैंने वन टेबल स्पून लहसुन अदरक फ्रेशली ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। इसको भी इसके अंदर अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। देखा कितना आसान है ये टिक्के की रेसिपी और बहुत मज़ेदार बनती है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम देंगे कोयले की धुनी। तो ये मैंने एक स्टील की कटोरी ले ली है, बीच में इसमें रख देंगे, इसमें जलता हुआ एक कोयला रखेंगे और साथ में इसमें बस वन टीस्पून तेल डाल के इसको हम कवर कर देंगे आधे घंटे के लिए। और उसके बाद रिमेनिंग जो डेढ़ घंटा होगा वो मैं फ्रिज में इसको रख दूँगी। तो ऑलमोस्ट दो घंटे होने वाले हैं चिकन को फ्रिज में रखे हुए। तो अब इसको फ्राई कर लेते हैं। तो पैन में डाल दिया है मैंने दो से ढाई टेबल स्पून के करीब तेल और जब ये मीडियम फ्लेम पे गर्म हो जाएगा तेल तो इसके अंदर हम चिकन के पीसेस रखेंगे। बहुत ज़्यादा ओवर क्राउड नहीं करेंगे, सारे पीसेस जितने पैन में आ रहे हैं इतने में रख दूंगी। और तीन से चार मिनट हमने मीडियम फ्लेम पे अनटच्ड चिकन को कुक होने देना है ताकि अच्छा सा कलर भी उसके ऊपर आ जाए। और क्योंकि ये बोनलेस चिकन है तो इसको हमने बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना होता है, वरना ज़्यादा ओवर कुक करने से बोनलेस चिकन थोड़ा रबड़ी हो जाता है। तो ऑलमोस्ट थ्री मिनट्स हो चुके हैं इसको मीडियम फ्लेम पे। तो इसको एक बार जो है हल्के हाथ से जो है एक टोंग की हेल्प से इसको पलट देंगे सारे पीसेस को और वापस से मीडियम फ्लेम पे इसको हमने तीन से चार मिनट फिर से कुक कर लेना है।
तो ये साइड भी हो चुकी है, तीन चार मिनट हो चुके हैं इसको भी। तो अब हमने फ्लेम को कर देना है हाई पे और एक से दो दो मिनट तक हमने जो है एक साइड पे से कुक करना है। तो ओवरऑल जो है बोनलेस चिकन को 10 से 12 मिनट लगते हैं कुक होने में। तो इस तरीके से हम रिमेनिंग जो चार पाँच मिनट बचे हैं वो हम एक एक दो दो मिनट इसको हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कर लेंगे ताकि इस पर कलर खूबसूरत सा आ जाए। है ना, बहुत आसान सी और परफेक्ट रेसिपी और मेरे घर पे ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। बहुत ही जूसी इस तरीके से ये chicken kabab बन के तैयार हुए हैं। तो ये बिल्कुल परफेक्टली डन हो चुके हैं। दस से बारह मिनट में मैं इसको आपको एक कट करके दिखाती हूँ पैन में। देखिए कितने आराम से कट हो रहे हैं और ये परफेक्टली डन हो चुके हैं। तो अब इन सारे पीसेस को एक एक करके मैं निकाल लेती हूँ पैन में और जो बाकी के पीसेस बचे हैं वो भी इसी तरीके से इनको फ्राई कर लेती हूँ। तो ये चिकन के पीसेस ही परफेक्टली डन हो चुके हैं, खूबसूरत सा कलर भी आ चुका है और बहुत ये भी जूसी बने हैं। तो चलें इसको भी निकाल लेती हूँ मैं, फिर मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ। और ये देखें हमारे खूबसूरत से chicken tikka kabab बन के तैयार हैं। बहुत ही मज़ेदार बने, बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बने हैं। इसको प्याज के साथ, नींबू के साथ सर्व कीजिए, या दही या चटनी के साथ, बहुत मज़े का लगता है। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, कितने परफेक्टली डन हैं और इतने मज़े के थे कि बच्चों को तो बहुत पसंद आए थे। आप भी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत आसान है बनाना और बहुत मज़ेदार बनती है। तो अगर आपको मेरी वीडियो रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मिलते हैं एक और मज़ेदार सी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar.